सीनात तान करके कह रहे हैं कि एक दिन तो आरक्षण खत्म होगा ही SC SC ROBC समुदाई को समिजान से मिले आरक्षण का हग कोई नहीं छिन सकता हमारा और कोई गुणा नहीं है हमारा गुणा यह है कि हम OBC यती पिछड़े मा की कोक से पैदा हुए है आज की कॉंग्रेस अर्मन नक्सलियों के सिकंजे में है कॉंग्रेस ने एक बार भी कभी यह नहीं कहा कि पीयों को वापस लाएंगे कॉंग्रेस ने देश का मुकुड तोड़ दिया कश्मीर के भी टुकड़े कर दिये कॉंग्रेस कायर करता डंके की चोड़ पर ताली पर ताली ले करके सीनात तान करके कह रहे है कि एक दिन तो आरक्चन खत्म होगा ही यानि कॉंग्रेस ने आरक्चन खत्म करने का प्लान बना लिया है और उनके समदाई को समिजान से मिले आरक्षन का हक कोई नहीं चिन सकता आपने देखा होगा यह लोग दिन रात मुझे गालिया देते हैं अब हमारे मुक्मंत्री जी साइनी जी को भी गालिया देते हैं हमारा और कोई गुणा नहीं है हमारा गुणा यह हैं कि हम OBC यती पिछड़ी मा की कोक से पैदा हुए हैं इसलिए इसलिए गालिया दे रहे हैं साथियों आज की कॉंग्रेस अर्मन नक्सलियों के सिकंजे में हैं दुनिया में जो जो बारत को बदनाम करने में जुटे हैं जो हमारे दुश्पनों के एजन्डे को आगे बढ़ाते हैं कॉंग्रेस के यह नेता उनको खुले आम गले से लगाते हैं यह अर्मन नक्सली गटजोड भारत को कभी भी मजबूत होते नहीं देख सकता इसलिए यह लोग हमारी सेना पर भी हमला करते हैं आप देखिए हमारी सेना ने दुश्पनों को बार बार पिटा लेकिन कॉंग्रेस का साही परिवार दुश्पनों की तारिप करता है साथियों मैं सोशल मेडिया पर कुछ पोस्ट देख रहा था वहां कॉंग्रेस को लेकर कुछ लोगों ने कुछ पोस्टर डाले थे इनमें लिखा था कि कॉंग्रेस के लोग जोर जोर से कहते हैं कि 370 वापस लाएंगे लेकिन कॉंग्रेस ने एक बार भी कभी ये नहीं कहा कि पीयों को वापस लाएंगे पीयों के वापस लाना उनके मुँ से नहीं निकलता है कॉंग्रेस ने देश का मुकुड तोड़ दिया कश्मीर के भी टुकड़े कर दिये इतना बड़ा हिच्सा गमा दिया ये उस पीयों के को वापस लाने की बात नहीं करते हैं लेकिन ये लोग 370 वापस लाना चाहते हैं ये बातें आज सोचल मिडिया पर कॉंग्रेस के लिए लिखी जा रही है सही मैं ये देश का दुर्भा क्या है तीन सो सत्तर की वापस के मुद्धे पर कॉंग्रेस को उसकी तारीप कर रहा है कॉंग्रेस को पाकिस्तान की सरकार ने भरपूर समर्षन दिया है अब आप ही बताईए जो एजेंडा पाकिस्तान को पसंद है वो कट्टर देश भक्ता मेरे हर्याना के लोगों को क्या कभी भी पसंद आ सकता है क्या जो कॉंग्रेस पाकिस्तान को खुश करती है वो हर्याना को कभी भी खुश रख सकती है क्या साथियों कॉंग्रेस देश की सबसे बेवान और दोखे बाज पार्टी है